नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। शुरुआत करेंगे, संसद पहुंचे हैं राष्ट्रपति और PM Modi. शुरू हो रहा है बजट सत्र। बजट सत्र से पहले बोले PM Modi, भारत के उज्जवल भविष्य के लिए ये सत्र बेहद महत्वपूर्ण है। आज़ादी के दीवानों का सपना पूरा करने का है ये वक्त। इस वक्त की ये ताज़ा खबर है जहां पर कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग को लेकर प्रदर्शन जारी था। ऐसे में संसद के बाहर अकाली दल के सांसदों का प्रदर्शन जारी है। उन्नीस विपक्षी दलों ने कृषि कानूनों के खिलाफ किया है राष्ट्रपति के अभिभाषण का बहिष्कार। जी हां, आपको बता दें उन्नीस विपक्षी दलों ने भाषण का बहिष्कार कर दिया है। जिस तरीके से आप देख पा रहे हैं तस्वीरों में भी संसद पहुंचे हैं राष्ट्रपति और PM Modi, जिसके बाद बजट सत्र की अब शुरुआत होने वाली है। भारत के उज्जवल भविष्य के लिए ये सत्र बेहद महत्वपूर्ण बताया जा रहा है। और साथ ही साथ PM Modi ने कहा है, आजादी के दीवानों का सपना पूरा करने का ये सही वक्त है। कृषि कानून को रद्द करने की मांग को लेकर प्रदर्शन जारी था। उसी बीच संसद के बाहर अकाली दल के सांसदों ने जमकर प्रदर्शन भी किया है और साथ ही साथ उन्नीस विपक्षी दलों ने कृषि कानूनों के खिलाफ राष्ट्रपति के अभिभाषण का बहिष्कार भी किया। संसद के बजट सत्र की आज से शुरुआत हो रही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के अभिभाषण से बजट सत्र का आगाज होगा। इससे पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi ने संसद परिसर में मीडिया को संबोधित किया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि इस दशक का पहला सत्र शुरू हो रहा है। भारत के उज्जवल भविष्य के लिए यह दशक बहुत महत्वपूर्ण है और इसलिए प्रारंभ से ही आज़ादी के दीवानों ने जो सपने देखे हैं उन सपनों को पूरा करने के लिए राष्ट्र के सामने एक सुनहरा अवसर है। वहीं कांग्रेस नेता समेत उन्नीस विपक्षी दलों ने कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसानों के लिए एकजुटता प्रकट करते हुए राष्ट्रपति के अभिभाषण का बहिष्कार का फैसला किया है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करने के साथ सत्र का आगाज होगा। एक फरवरी को पेश होने वाले बजट से पहले वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस का इकोनॉमिक सर्वे यानी आर्थिक सर्वेक्षण आज संसद में पेश किया जाएगा। इकोनॉमिक सर्वे मौजूदा वित्त वर्ष का लेखा जोखा होता है। बजट सत्र दो भागों में होगा, जिसमें पहला सत्र पंद्रह फरवरी तक चलेगा, जबकि दूसरा सत्र आठ मार्च से लेकर आठ अप्रैल तक चलेगा। साथ ही साथ उन्नीस विपक्षी दलों ने राष्ट्रपति के अभिभाषण का बहिष्कार भी कर दिया। किसान आंदोलन को लेकर अकाली दल के नेताओं ने बाहर प्रदर्शन भी किया है, जमकर नारेबाजी भी देखने को मिली है। संसद के बजट सत्र की आज से शुरुआत हो गई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के अभिभाषण का यहाँ पे विपक्षी दलों ने बहिष्कार करने की बात भी कह दी है।
इस दशक का आज ये पहला सत्र प्रारंभ हो रहा है। भारत के उज्जवल भविष्य के लिए ये दशक बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसलिए प्रारंभ से ही आजादी के दीवानों ने जो सपने देखे थे, उन सपनों को, उन संकल्पों को तेज गति से सिद्ध करने का ये स्वर्णिम अवसर अब देश के पास आया है। इस दशक का भरपूर उपयोग हो और इसलिए इस सत्र में इस पूरे दशक को ध्यान में रखते हुए चर्चाएं हो, सभी प्रकार के विचारों की प्रस्तुति हो और उत्तम मंथन से उत्तम अमृत प्राप्त हो, ये देश की अपेक्षाएं हैं। मुझे विश्वास है कि जिस आशा और अपेक्षा के साथ देश के कोटि-कोटि जनों ने हम सबको संसद में भेजा है, हम संसद के इस पवित्र स्थान का भरपूर उपयोग करते हुए लोकतंत्र की सभी मर्यादाओं का पालन करते हुए जन आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए अपने योगदान में पीछे नहीं रहेंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। सभी सांसद इस सत्र को और अधिक उत्तम बनाएंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है। ये बजट का भी सत्र है। वैसे शायद भारत के इतिहास में पहली बार हुआ कि 2020 में एक नहीं, हमें वित्त मंत्री जी को अलग-अलग पैकेज के रूप में एक प्रकार से 4-5 मिनी बजट देने पड़े। यानी 2020 एक प्रकार से लगातार मिनी बजट का सिलसिला चलता रहा और इसलिए ये बजट भी उन 4-5 बजट की श्रृंखला में ही देखा जाएगा, ये मुझे पूरा विश्वास है। मैं फिर एक बार आज आदरणीय राष्ट्रपति जी के मार्गदर्शन में दो-दो सदन के सभी सांसद मिलकर के उनके संदेश को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं, प्रयासरत हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद।